का भैया सीजन थ्री काहे नहीं देखे बे? अपनी गर्लफ्रेंड से दोबारा मिलना है कि नहीं? कि ससुरा जल्दी ऊपर जाने की टिकट चाहिए? भाई भाई मुन्ना भाई को देख कैसी बेइज्जती का बदला सबकी गांड मार के लेते हैं। का हुआ बे? तुम्हें पचास बार बोले हैं कि भाई देखो देखो, मगर नहीं, पढ़ लिख के I S Y S बनना है, देश को संभालना है, देश का नाम रोशन करना है, लेकिन Mirzapur को कौन संभालेगा भाई? सालो बहन के पकड़ो, तुम लोगों के वजह से Mirzapur का रेटिंग बाकी दो सीजन से भी नीचे गिर चुका है। I S बनेंगे, माँ बाप का नाम रोशन करेंगे पर। अरे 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 पकड़ो पकड़ो भोसड़ी बड़े को।
चलो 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 बेटा चलो।
तो भाई सुनो, अब Mirzapur की पूरी मूवी आने वाली है। अब अगर किसी ने Mirzapur की मूवी नहीं देखी ना, सालों सबकी कैंची बना के तोड़ डालेंगे। समझ में आया कि डेमो दिखाएं, दिखाएं डेमो, हैं डेमो दिखाएं?
कर दें गोल। जी भैया जी। हाँ? कर दें हाँ? हाँ बेटा गोल हाँ?
इस डील में तो खन्ना की दोनों एफडी टूट गई।
हाँ भैया तुम शाम को तुम्हारे लिए कैंटीन में चाय और समोसा नाम ले देना।
हाँ तो भाई मिल गई कलेजे को ठंडक, अब तो खुश हो ना, खुश हो जाओ कि अभी तक कुछ समझ में नहीं आया। सालो तुम लोगों को बहुत चुल मुची हुई थी ना कि भाई इतनी अच्छी कंटेंट को ओटीटी में रिलीज करवा दिए, थिएटर में क्यों नहीं रिलीज किए? थिएटर में आती तो भाई सबकी बजा के जाती, बॉलीवुड का धंधा बंद हो जाता, बॉलीवुड का नाम ही गूंजना बंद हो जाता। तो भाई खुश ना, खुश, अभी बहुत ज्यादा खुश हो गए ना कि Mirzapur का एक मूवी बन रहा है, थिएटर में रिलीज होगा, देखने जाएंगे, वाह पैसा कमाएंगे, इंजॉय करेंगे। लेकिन मेरा क्या, साला वेब सीरीज ने मेरा जीना हराम करके रख दिया है। अब मैं कैसा करूंगा, पूरा बॉलीवुड बर्बाद, तो मेरा क्या काम है अभी। एक मिनट, आप लोग ये तो नहीं सोच रहे हो ना कि मैं बॉलीवुड हूँ, मैं बॉलीवुड की तरफ से हूँ? नहीं भाई, नहीं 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 भाई, मैं भी आपके तरह ही ऑडियंस हूँ। ये बस एक स्क्रिप्ट था, वीडियो बनाने का एक मेथड था। भाई भाई आप लोग मेरे को डिसलाइक मत करो यार, मैं तो भाई आपके साइड ही हूँ। मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ भाई, Mirzapur का मूवी आ रहा है, मैं तो देखने जाऊंगा थिएटर में। आप लोगों का पता नहीं, लेकिन मैं तो भाई बहुत ही ज्यादा खुश हूँ, बॉलीवुड का धंधा बंद होने वाला है यार। मैं तो वही चाहता हूँ, जन्म से जैसे पैदा हुआ वैसे ही चाहता था कि भाई बॉलीवुड का धंधा बंद हो जाए। अगर आप लोगों का भी सपना मेरे तरह ही पूरा होने वाला है तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं इस वेब सीरीज के बारे में। एक सेकंड, मैंने वेब सीरीज बोला? नहीं नहीं सॉरी, इस वेब सीरीज के मूवी के बारे में बात कर लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. तो तो गाइस फाइनली जो चीज़ हमने मांगी, जिस चीज़ का सपना हमने बहुत ही सालों से देखा था, वो चीज़ अभी हमें मिलने वाला है। थिएटर में आने वाली है एक ऐसे वेब सीरीज की मूवी जो कि वेब सीरीज के यूनिवर्स में राजा की गद्दी पे बैठा हुआ है, यानी कि हमारा प्यारा सा वेब सीरीज Mirzapur. अब तो भाई गालियों की बरसात होने वाली है। आर रेटिंग क्या, डी रेटिंग क्या, बी रेटिंग भी आएगा तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा जब Mirzapur आ रहा है। संदीप रेड्डी वांगा आपके एनिमल पार्क को कोई साइड पे लेके चले जाओ, स्प्रीट भी चले जाओ, अभी Mirzapur आने वाला है, असली बादशाह तो अभी आने वाला है भाई। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग बात होगा इस मूवी का वो ये है कि भाई हमारे प्यारे मुन्ना भैया नरक से वापस आ रहे हैं। हम्म, क्यों फटी ना फटी, बहुत जोर से फटी ना, क्यों डर रहे हो भाई? आप लोगों ने क्या बिगाड़ा है क्या मुन्ना भैया का? अगर बिगाड़ा भी है तो भाई सीधा जाना थिएटर में, उनके पैरों के नीचे गिर जाना और बस एक ही बात बोलना है, मुन्ना भैया मैं तो भाई आपका गुलाम हूँ, आपकी पैरों की धूल हूँ और गुड्डू मेरा दुश्मन है। और फिर शायद मुन्ना भैया का मन थोड़ा पिघल जाए और आप लोग बच जाओगे। अब भाई भौकाल छोटे स्क्रीन पे नहीं मचेगा, अब तो थिएटर में भौकाल मचने वाला है मुन्ना भैया, कालीन भैया का, गुड्डू भैया का। जिसका मतलब ये है कि इस बार भाई कंटेंट आपके घर पे नहीं आएगा, आपको जाना पड़ेगा कंटेंट के पास कंटेंट को देखने के लिए, यानी कि थिएटर में। देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, ये बात किसी से छुपी नहीं है कि भाई सीजन थ्री को उतना ज्यादा प्यार और अटेंशन नहीं मिला जितना इस वेब सीरीज के पहले सीजन और सेकंड सीजन को मिला था। ये तो भाई सबको ही मानोगे, ये तो भाई कोई शक ही नहीं है, बकवास था सीजन थ्री, इतना ज्यादा लंबी स्टोरी लाइन की कोई जरूरत ही नहीं थी। अगर मेकर्स चाहते तो इस पूरे सीजन को बस पांच एपिसोड में निपटा सकते थे, लेकिन नहीं, मेकर्स को चुल चढ़ी हुई थी, हम तो बनाएंगे भाई दस एपिसोड वाली वेब सीरीज। और रिलीज होते ही क्या हो गया, बस दो तीन चार पांच छह दिन के लिए ट्रेंडिंग, फिर भाई वेब सीरीज पूरी की पूरी डाउन आ गई, उसकी रेटिंग भी नीचे गिर गई, जो कि किसी को उम्मीद भी नहीं थी। तो शायद मेकर्स ने सोचा अभी तो भाई हम ऑडियंस की मारेंगे पूरा जम के, चलो निकालते हैं वेब सीरीज का एक मूवी, Mirzapur की मूवी थिएटर में रिलीज करेंगे और अपनी बेइज्जती का बदला ना पैसे से लेंगे, अटेंशन से लेंगे और थिएटर में भौकाल मचा देंगे इस बार। देखो नो डाउट इस अनाउंसमेंट के बाद ऑडियंस के दिलों में और दिमाग में बहुत ही ज्यादा हाइप बन चुकी होगी इस मूवी के लिए। पर यार एक छोटा सा सवाल ये है कि क्या इस मूवी के अंदर जो जो कैरेक्टर्स हमें देखने को मिलते हैं वेब सीरीज में और उनको जो एक्टर्स प्ले करते हैं, क्या वो सब सेम रहेंगे या फिर अलग-अलग रहेंगे? तो यार मैं आपको बता दूं कि इस मूवी के अंदर जो जो कैरेक्टर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं, जो एक्टर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं, वो भाई डिफरेंट होंगे। यानी कि कैरेक्टर्स तो सेम होंगे, स्टोरी भी शायद हद तक सेम या अलग-अलग होगी, लेकिन जो कैरेक्टर्स प्ले होगा ना वो भाई अलग-अलग होगा। और बीच में तो रूमर्स ये आ रहा था कि भाई ऋतिक रोशन को अप्रोच किया गया है कालीन भैया के रोल के लिए, तो इससे आपको साबित हो गया होगा कि भाई मूवी के अंदर तो भाई कैरेक्टर्स तो सेम रहेंगे, लेकिन जो प्लेड बाय एक्टर्स वो भाई डिफरेंट रहेंगे, या फिर वेरिएंट ही बोल सकते हो वेब सीरीज और मूवी का। आ गया ना एक मार्वल वाला यूनिवर्स, कैसा लगा? लेकिन यार मानना पड़ेगा Mirzapur के मेकर्स को भाई, इन्होंने क्या चालाकी दिखाई है, क्या दिमाग लगाया है, हमको बेवकूफ बनाने का एक मौका भी नहीं छोड़ते यार। सालों को पता था अगर वो लोग अनाउंसमेंट में ही बोल दिए कि भाई अलग अलग कैरेक्टर्स होंगे, अलग अलग एक्टर्स होंगे, तो भाई कोई इंटरेस्ट ही नहीं दिखाएगा। लेकिन यार मार्केटिंग स्किल तो देखो, पुराने कैरेक्टर्स को, पुराने एक्टर्स को ही भाई इस मूवी का प्रमोशन करने के लिए हम राजी कर दिए और एक अनाउंसमेंट वीडियो ला दिए। क्या गजब का मार्केटिंग स्किल है यार, इतना ज्यादा बेवकूफ कैसे ही बन सकते हैं हम लोग।
हाँ लेकिन नहीं भाई, हम इतने ज़्यादा बेवकूफ़ बनने वाले नहीं हैं। आपका कंटेंट अगर अच्छा हुआ तभी जाके हम मूवी को थिएटर में देखेंगे, तीन क्या चार बार देखेंगे। लेकिन सीजन थ्री के जैसा उल्टा पुल्टा क्या कंफ्यूजिंग, इतना ज़्यादा कैरेक्टर डेवलपमेंट, छी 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 उम थू, इतना ज़्यादा अगर ओवर एक्टिंग किए ना, इतना ज़्यादा लंबा टाइमलाइन हुआ ना, तो भाई आपकी मूवी थिएटर में ही सीजन थ्री के जैसा हालत दिखाएगी। और बॉलीवुड को बर्बाद करने का जो सपना है ना आपका, वो भाई सपना का सपना ही बन जाएगा, ये भाई आप लोग जान लो। तो मूवी का अनाउंसमेंट तो अच्छा है, लेकिन भाई content, story, timeline, characters, actors भाई ध्यान दे के चुनना, क्योंकि जितना गाली आपके वेब सीरीज और मूवी में होगा ना, उससे कई गुना ज्यादा गाली तो भाई मैंने जन्म लेते ही सीख लिया था। तो भाई सोचो अभी तो मैं पच्चीस साल का हो चुका हूँ, तो कितना ज्यादा गाली बकूंगा। तो भाई लोग क्या सोच रहे हो आप लोग भी अपना ओपिनियन बताओ जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में, और बताओ मेकर्स को कि हम लोग क्या चाहते हैं। पूरा ट्विटर, इंस्टाग्राम, सोशल मीडिया सारे जगह ट्रेंड करना चाहिए, Mirzapur की मूवी आ रही है भाई, मूवी। तो गाइस अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको थिएटर में Mirzapur की मूवी देखने के लिए। तब तक आप लोग मेरे लेटेस्ट वीडियो को थोड़ा वॉच कर लो, थोड़ा वॉच टाइम दे दो, थोड़ा सब्सक्राइबर लाइक ही दे दो यार।